आज हम लोग बनाएंगे egg curry. ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, ये बनाना भी बहुत आसान है। चलिए इसे बनाते हैं। Egg curry बनाने के लिए हम लोग लिए हैं प्याज, लहसुन, अदरक, जीरा, सूखी धनिया, मूंगफली, एक टमाटर और ये 4 उबली हुई अंडा है। सबसे पहले क्या करें, अंडे को एक छोटा सा लकड़ी की सहायता से या फिर चाकू की सहायता से इस तरह से हल्का सा छेद कर ले। आप अगर चाकू की सहायता से कर रहे हैं तो क्या करें, बीच से थोड़ा काट ले। हम लोग ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम लोग ये तलेंगे। अंडा तलते वक्त अंडा फूटना नहीं चाहिए, इसलिए हम लोग छेद कर रहे हैं। उसके बाद में क्या करें, गैस में एक कढ़ाई रखें, कढ़ाई में तेल डालें और तेल को अच्छी तरह से गर्म होने दे। तेल में ही प्याज, अदरक, लहसुन डालें। उसके बाद में हम लोग जो जीरा, सूखी धनिया, टमाटर लिए हैं उसे डालें और सभी को अच्छी तरह से कम से कम 2 से 3 मिनट भून लें। ये इसे हाई गैस में भूने। 2 से 3 मिनट हो गया है। हमारी जो प्याज है कितनी अच्छी तरह से भुन चुकी है, इन्हें निकाल ले। उसके बाद में इन्हें क्या करें, ठंडा होने दे। उसके बाद में ठंडा होने के बाद में मिक्सी के बर्तन में डालें, इसमें ही थोड़ा सा पानी डालें और अच्छी तरह से पेस्ट तैयार कर ले। देखिए हमारी जो पेस्ट है वो तैयार हो गई है। उसके बाद में क्या करें, गैस में कढ़ाई रखें, कढ़ाई में तेल डालें, तेल को अच्छी तरह से फिर से गर्म कर ले। उसके बाद में इसमें ही थोड़ा सा चुटकी भर हल्दी डालें। हम लोग हल्दी इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारे जो अंडे हैं वो नीचे से चिपकना नहीं चाहिए कढ़ाई में, इसलिए हम लोग ये हल्दी डाल रहे हैं। हल्दी डालने के बाद में अंडे को डालें और इन्हें हल्का ब्राउन होने तक तल ले। ये देखिए हमारी जो अंडा है वो अच्छी तरह से तल चुकी है, हल्का ब्राउन आ गया है, इन्हें निकाल ले। उसके बाद में क्या करें, इसी कढ़ाई में तेज पत्ता डालें। तेज पत्ता में ही 1 चम्मच के करीब पेस्ट डालें। उसके बाद में पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम 1 मिनट पका ले। पेस्ट में ही लाल मिर्च पाउडर डालें, हल्दी पाउडर डालें, गरम मसाला डालें, स्वादानुसार नमक डालें और सभी को अच्छी तरह से भून ले। उसके बाद में क्या करें, हम जो लोग आधा पेस्ट बचाए हैं वो पेस्ट को डाल दे और फिर से सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए ढक कर इन्हें कम से कम 3 से 4 मिनट पका लें। इससे क्या होगा, हमारी जो पेस्ट है वो अच्छी तरह से पकेगी। Egg curry में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारी जो पेस्ट है वो अच्छी तरह से पकना चाहिए, तभी हमारे egg curry अच्छे से बनेगी। ये देखिए हमारे जो पेस्ट है वो अच्छी तरह से पक गया है। उसके बाद में क्या करें, अंडे को डालें। अंडे को डालकर अच्छी तरह से फिर से मिक्स करते हुए कम से कम 1 से 2 मिनट पका ले। उसके बाद में इसमें ही ज़रूरत के हिसाब से पानी डालें और फिर से 1 से 2 मिनट पका ले। 2 मिनट के बाद में इसमें ही हरी धनिया डालें। धनिया डालकर फिर से सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। उसके बाद में गैस बंद कर दे। और हमारी जो egg curry है कितनी अच्छी तरह से बनी है, इन्हें गर्मा गर्म ही चावल या रोटी के साथ में खाने के लिए सर्व करें। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसी तरह से बनाए खाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और भी अगर आपको इस तरह से वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें। धन्यवाद।